एंड एक टिप्स मैं देना चाहूँगा स्पेशली New drivers के लिए, क्योंकि ये so hey guys welcome back to another interesting video. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं handbrake की, एक छोटी सी चीज़ अपनी गाड़ी में जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा उसका इंपॉर्टेंट रोल है, बहुत जो बहुत ज़्यादा यूजफुल है, उसके कई सारे काम हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो अगर हम बात करें तो handbrake को आप कई नाम से जानते हो, जैसे कि इमरजेंसी ब्रेक हो गया, handbrake हो गया, पार्किंग ब्रेक हो गया। तो एक क्वेश्चन आता है तो ये वर्क कैसे करता है। तो मेन मोस्टली जो <clears throat> जो handbrake होता है, जो handbrake का मैकेनिज्म होता है, वो आपके रेयर ड्रम ब्रेक्स पे इंस्टॉल्ड होता है। लाइक चाहे फिर वो गाड़ी डिस्क ब्रेक हो, मतलब कि ऑल फोर डिस्क ब्रेक हो, या कि फिर ड्रम ब्रेक हो, रेयर रेयर व्हील पे ड्रम ब्रेक्स हो, उस पर इंस्टॉल्ड होता है handbrake का मैकेनिज्म। उन ड्रम ब्रेक्स पे जो handbrake का मैकेनिज्म होता है वो फिटेड होता है, इंगेजमेंट एंड डिसएंगेजमेंट का मैकेनिज्म उस ड्रम ब्रेक्स में फिटेड होता है। एंड बहुत बार आपने ये भी सुना होगा कि अगर आप गाड़ी चला रहे हो या सडन आपने आ, किसी ने handbrake लगा दिया है तो गाड़ी का स्किड होना एंड गाड़ी का पलट जाना, ये आ, आपने बहुत बार सुना होगा। बट आज की डेट पे जो गाड़ियां आ रही हैं, लाइक करीब करीब दो हज़ार दस के बाद की जो भी गाड़ियां हैं उनमें ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि मैं गाड़ी चलती हुई गाड़ी पे handbrake लगाऊंगा एंड गाड़ी में गाड़ी की जो स्पीड है वो धीरे धीरे गाड़ी की जो स्पीड है वो धीरे धीरे स्लो हो जाएगी एंड बीप करेगा, handbrake का जो आ, जो वार्निंग लाइट है वो बीप करेगी, बट गाड़ी स्किड नहीं होगी। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि इसको आप अगर गाड़ी चलते हुए अगर आप handbrake यूज करते हो तो आ, गाड़ी आपकी कैसी बिहेव करती है। जैसे कि आप अभी देख पा रहे हो कि handbrake इंगेज्ड है और अब होता है डिसएंगेज, तो ये जो handbrake का सिंबल है वो हट गया है। इन गियर, गाड़ी की स्पीड ट्वेंटी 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 थर्टी। अब मैं लगा रहा हूँ handbrake. ये देखिए गाड़ी अपने आप रुक गई बीप देते हुए, और handbrake यहाँ पे handbrake यहाँ पे इंगेज है। हो गया, अब जा सकते हैं। तो handbrake आपको लगाना कैसे, handbrake का लगाने का छोटा सा प्रोसेस होता है। बहुत सारे लोग बताते हैं कि इसको आप दबाओ, फिर इसके बाद उठाओ, फिर उसके बाद आप छोड़ दो। आप ये भी कर सकते हो, आप इसको बिना दबाए, ये जो लीवर है ना, बिना दबाए भी इसको आप ऊपर कर सकते हो। ये जो
आता है गाइस कि इसका काम कहाँ पे होता है। इसका काम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो इसका रोल है ना, वो आता है इमरजेंसी ब्रेकिंग पे। मान लीजिए आप कभी ड्राइव कर रहे हो या किसी पहाड़ी पर ड्राइव कर रहे हो एंड जो आपका पैडल है जहाँ से आप ब्रेक लगाते हो मेनली, वो अगर काम करना बंद कर दिया तो आप क्या करोगे। तो उस सिचुएशन में आपको handbrake काम आएगा। मैं आपको दिखाता हूँ।
उस सिचुएशन में गाइस आपका handbrake काम आएगा। लाइक जैसे कि आप देख पा रहे होगे यहाँ पे अगर हम गाड़ी की स्पीड भी चल रहे हैं ना, इसमें जो टिक टिक की आवाज़ है, लाइक वन two three four. ये होता है अमाउंट ऑफ ब्रेकिंग, आप कितना उसमें लगा रहे हो। आप इसको पूरा झटके से ऊपर कर दोगे तो पीछे वाले टायर धीरे धीरे बिल्कुल से जाम हो जाएंगे, है ना। बट आप इसको अगर हल्के से करोगे ना तो गाड़ी की स्पीड एक लिमिटेड स्पीड में, एक मतलब कि गाड़ी की स्पीड नॉर्मल हो जाएगी अगर थोड़ी सी ज़्यादा स्पीड है तो। तो नेक्स्ट टाइम कभी भी अगर आपका ब्रे, ब्रेक पैडल से वहाँ से कंट्रोल खो जाता है या वहाँ से काम करना बंद हो जाता है तो आप इसका ईजिली यूज़ कर सकते हो एंड आप सेफ गाड़ी को रोक सकते हो। आपको पता ही होगा इसका मैकेनिज्म जो है वो rear drum brake rear brakes पे इंस्टॉल्ड होता है। यहाँ से दो वायर्स जाते हैं जो सीधे जाके रियर व्हील के ड्रम ब्रेक्स पे इंस्टॉल्ड होती हैं। लाइक इसको जब अपन खींचते हैं ना तो जैसे ये जो टिक टिक की आवाज़ है ये अमाउंट ऑफ ब्रेकिंग है एंड वहाँ पे जो <clears throat> and वहाँ पे जो उसके ड्रम ब्रेक्स है ना उसके ब्रेक शू ऐसे फैल जाते हैं तो वहाँ पे आपका ब्रेक लग जाता है। इसका दोनों काम, जैसे कि आप कभी अप हिल्स में खड़ी किए हो या डाउन स्ट्रीम में खड़ी किए हो तो वहाँ पे ये काम बहुत ही ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। वहाँ पे गियर लगा के आप खड़ी कर सकते हो, बट गियर में ये प्रॉब्लम रहती है कि गाड़ी आगे बढ़ सकती है, बट अगर आप handbrake लगा दिए हो तो आपकी गाड़ी को कोई नुकसान नहीं है।
तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि इसको अप्लाई कैसे करना है। इसको आप दोनों तरीके से अप्लाई कर सकते हो। डायरेक्ट इसको खींच सकते हो ऊपर, बट इतना ज़्यादा ऊपर मत खींच लेना कि मतलब कि जब आप इसको डिसएंगेज करें तो इसको आपको दिक्कत हो दबाने में। मैं आपको दिखा देता हूँ।
आप इसको डायरेक्टली भी यहाँ से उठा के सीधे ऐसे खींच सकते हो, बट कभी भी इसको आप पूरा ऊपर तक मत खींचना, मतलब पूरी ताकत लगा के ऊपर तक मत खींचना। जब आप ऊपर तक लगा दोगे ना ताकत तो इसको दबाने में दिक्कत होगी। वो कैसे दबाओगे कैसे, लाइक आप इसको हल्का सा और ऊपर उठाओगे फिर इसको दबाओगे जब, तो ये बहुत ईजिली दब जाएगा। फिर उसके बाद इसको आप रिलीज कर सकते हो। बट इसका जो प्रॉपर वे है ना, प्रॉपर वे ऑफ यूजेज जो है, आप इसको आराम से पकड़िए, इसको दबाइए, यहाँ तक उठाइए, पूरा नहीं उठाना, मतलब पूरी ताकत से नहीं उठाना, जहाँ तक उठे उठाना वहाँ पे इसको छोड़ दे, ये आपका एंगेज हो गया। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ जैसा कि आप देख पा रहे होगे यहाँ पे आपको अभी handbrake की वार्निंग लाइट नहीं दिख रही है, बट जैसे मैं इसको लगाऊंगा ये आपका handbrake की वार्निंग लाइट दिख गई। आप इसको जैसे मेरे में से फाइव स्टेप है तो आप इसको मैक्सिमम फोर स्टेप तक ले जाओ आराम से, तो वहाँ पे आपकी ब्रेकिंग ईजिली हो जाएगी। एक्सेसिव अगर इसको जब अननेसेसरी आप खींचोगे तो ऑब्वियस है मैकेनिज्म है वो धीरे धीरे इसके जो वायर्स हैं वो कमज़ोर होंगे एंड उसके कुछ पीरियड के बाद वो ख़राब भी हो सकते हैं।
अच्छा, बहुत से लोग handbrake का use करते हैं ड्रिफ्टिंग के लिए। अगर आप प्रोफेशनल हो तो ठीक है, वो आप कर, करोगे ही एंड आपको पता है मेंटेनेंस गाड़ी का कैसे करना है। बट आप नॉर्मल आदमी, जैसे मैं खुद मैं ड्रिफ्ट एक दो बार किया होऊंगा पिछले डेढ़ दो साल में, उससे उसके अलावा मैंने आज तक नहीं की। उसमें ये चीज़ होगा, जैसे आपका गाड़ी का जब ड्रिफ्ट होगी ना गाड़ी, तो आपका जो बैलेंस है ना वो एक तरफ हो जाएगा एंड उससे जो बैलेंसिंग की प्रॉब्लम आती है ना व्हील्स पे वो हो सकती है। तो ये चीज़ आप ना करें एंड उससे अगर आपसे नहीं बनता है एंड आप ट्राई करते हो तो कभी कभी एक्सीडेंट होने के भी चांसेस बढ़ते हैं। एंड एक टिप्स मैं देना चाहूँगा स्पेशली New ड्राइवर्स के लिए, क्योंकि ये चीज़ मैंने देखा हुआ है कि जैसे कुछ नए अंकल लोग हैं या नए बच्चे हैं जो ड्राइव कर रहे हैं, वो handbrake को प्रॉपरली डिसएंगेज नहीं करते हैं एंड उसके बाद गाड़ी चलाते हैं।
वो लोग क्या करते हैं ना कि आपका जैसे यहाँ पे handbrake लगा हुआ है, वो लोग इसको करके मतलब कि थोड़ी सी में जाके छोड़ देते हैं। जैसे इतने में वो छोड़ दिए, जैसे इतने में वो छोड़ दिए एंड गाड़ी में भी handbrake लगा हुआ है, दिखाता हूँ मैं आपको, ये दिख तो नीचे रहा है बट यहाँ पे गाड़ी में handbrake लगा हुआ है एंड वो इतने में ही ड्राइव करने लगते हैं। तो उसमें होगा क्या कि आपका आपकी गाड़ी दबी दबी सी चलेगी, एक बात। दूसरी, आपको जो फ्यूल इकोनॉमी है ना वो ऑटोमेटिक गिर जाएगी क्योंकि गाड़ी पावर ज़्यादा लगा रही है एंड एक्सेसिव प्रेशर आपकी गाड़ी में पड़ रहा है, गाड़ी के इंजन में पड़ रहा है, तो वो आपकी गाड़ी के लिए नुकसानदेह ही होता है।
तो गाइस यही कुछ था handbrake के बारे में एंड आपको और कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। एंड अगर और अगर चैनल में नए हैं तो make sure to like and subscribe. Till then take care, bye.